नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आज भी मैंने अपने चैनल रोविंग गुरु पे एक ब्लॉग अपलोड कर लिया है। आप लोगों के लिए ही मैं रोज मेहनत करता हूं। आप लोग इस ब्लॉग को जाके जरूर देखिए। ब्लॉग का सेक्शन आपको कहां से मिलेगा? इस वीडियो के एंड स्क्रीन में मिलेगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और साथ ही साथ मेरे इस चैनल के चैनल सेक्शन पे भी आपको रोविंग गुरु का नाम मिल जाएगा। वहां से जाके आप मेरे ब्लॉग को देख सकते हैं। आज का टॉपिक है किन्नर के बारे में। किन्नर जिन्हें हम हिजड़ा भी कहते हैं। महाभारत काल में शिखंडी जो थे उन्होंने भीष्म पितामह के आगे आकर उनकी प्रतिज्ञा तोड़वा दी थी। भीष्म पितामह ने अपने अस्त्र शस्त्र डाल दिए थे और वही शिखंडी किन्नर उनकी मृत्यु का कारण बना था, क्योंकि उन्होंने खुद ही मांगा था कि मैं किसी ऐसे के हाथों में मारा जाऊंगा या मैं उसके ऊपर ऐसा अस्त्र शस्त्र नहीं उठाऊंगा। तो जो किन्नर हैं वो महाभारत काल से जुड़े हुए हैं। इसी के साथ साथ अपने आसपास के इर्द गिर्द भी आप देखेंगे बहुत सारे किन्नर कभी भी जो फंक्शन होते हैं, चाहे वो शादी बारात हो, मुंडन हो, जन्मोत्सव हो, वहां पर आते हैं। अब इसमें कुछ अच्छे किन्नर हैं, कुछ बुरे किन्नर हैं, क्योंकि हर चीज का एक प्रॉस एंड कॉन्स होता है। आजकल के समय में किन्नर जो कुछ लोग हैं जो इसका गलत उपयोग करके और भी दूसरे किन्नरों को बदनाम कर रहे हैं। जैसे कुछ जो मेल होते हैं वो इसमें पैसे के लालच देख के किन्नर बन जाते हैं और मैंने कई सारे वीडियो में देखा है, फिर जो असली किन्नर होते हैं उनकी पिटाई भी कर देते हैं। तो जो असली किन्नर होते हैं उनको मैं रिस्पेक्ट से सलाम करता हूं, उनको मैं नमस्कार करता हूं, क्योंकि वो लोग बहुत सारी यातनाएं झेलते हैं और बहुत उनके अंदर सामर्थ्य होता है, कैपेसिटी होता है। जो असली किन्नर होते हैं और जो असली जो जिन्हें हम किन्नर कहते हैं, जो एक भगवान का भी रूप होते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी दुआएं बहुत सारी काम आती है हमारी जिंदगी में और ये आपके बुरे वक्त को बदल सकते हैं। इन लोगों की शादी आपको कभी दिखाई नहीं देती है, ये एक दिन के लिए अपने देवता से शादी करते हैं। इनकी अर्थी यानी इनकी शव यात्रा आप कभी भी देख नहीं सकते हैं। पुरुषों में जब वीर्य की अधिकता होती है तब बच्चा मेल पैदा होता है। जब स्त्रियों में रज की अधिकता होती है यानी रक्त की अधिकता होती है तब फीमेल यानी कन्या का जन्म होता है। लेकिन जब दोनों में समानता बराबर की होती है तब एक किन्नर का जन्म होता है। कुंडली में भी जब आपके पांचवें घर में शनि और बुध एक साथ बैठे हों तो ऐसे में नपुंसक योग बन जाता है, यानी कुंडली भी आपके बारे में बताती है। और एक और चीज साइंस बताता है जिन्हें हम क्रोमोसोम्स कहते हैं, गुणसूत्र कहते हैं, इनमें अगर विभिन्नता हो जाती है तब भी किन्नर बनते हैं। अब कारण चाहे जो भी हो, हमारा आज का जो टॉपिक है वो ये है कि किन्नर से एक ऐसी चीज अगर आप ले लेते हैं जो किन्नर आपको नहीं देते हैं तो आपका भाग्य बदल जाएगा। इसके साथ आज का विषय ये भी है कि किन्नर को उस समय अगर आपको वो ये चीज देते हैं और वो दो शब्द आप बोल देते हैं तो भी आपका भाग्य बदल जाएगा। तो क्या है वह चीज जो किन्नर को आपको लेनी है? सबसे पहले जब भी किन्नर आपको दिखाई देते हैं, इन्हें दुत्कारिए मत, इनसे प्यार से बात करिए। अच्छे किन्नर होते हैं वो आपकी गरीबी देख के मांग जाते हैं। कुछ किन्नर होते हैं जो अड़ जाते हैं, मुझे ज्यादा पैसा चाहिए, ज्यादा पैसा चाहिए। वो लोग अच्छे किन्नर नहीं होते हैं और वाकई में असली किन्नर नहीं होते हैं। मैंने बहुत से अच्छे किन्नरों को देखा है खुद पर्सनल लाइफ में, जो बहुत अच्छे हैं, दस रुपए लेकर भी आपको बहुत सारी दुआएं दे जाते हैं। अगर ऐसा किन्नर आपको कभी भी मिलता है, और खास करके बुधवार के दिन मिल जाता है, क्योंकि बुध नपुंसक के देवता हैं, बुध राजकुमार हैं, बुध दोनों देवताओं यानी देवगण और असुरगण के बीच के होते हैं। चार ग्रह इधर, चार ग्रह इधर और बीच में बुध देव। तो ऐसे में आपको बुधवार के दिन इनको हरी चूड़ियां और साथ ही साथ इनको हरे कपड़े, जैसे आप साड़ी दे सकते हैं, तो वैसे तो ये लेते नहीं है, लेकिन अगर आप देते हैं तो बहुत अच्छा रहता है अगर कोई किन्नर आपको बुधवार को दिख जाता है। अगर ये अपने खुद मन से आपको सिक्का दे देते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप इनसे एक रुपए ले लें किसी भी तरीके से, देखिए अगर आपको खुद से दे दिया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तो आप उनसे मांग लीजिए। याद रहे, एक रुपए का ही केवल सिक्का, दो रुपए, पांच रुपए, दस रुपए की बात यहां पर नहीं कर रहा हूं, सिर्फ एक रुपए का सिक्का। इसके साथ अगर ये आपको एक रुपए का सिक्का दे देते हैं तो उसको हरे कपड़े में, हरे धागे में लपेट के बुधवार के दिन ही अपने पर्स, लेडीज अपने पर्स में रख सकती है, जेंट्स अपने पर्स में रख सकता है, हमेशा के लिए अपने साथ रखिए। यह सिक्का आपके भाग्य को बदलने की क्षमता रखता है। इसी के साथ जब भी आपको वो एक रुपए का सिक्का देते हैं और आप भी उन्हें साथ में कोई चीज देते हैं, यानी चीजों का आदान प्रदान होता है, तब आपकी जिम्मेदारी है कि आप उनको दो शब्द प्यार के जरूर बोलिए। वो दस, दो शब्द जो है वो चमत्कारिक शब्द होते हैं। वो शब्द क्या है? और आइएगा, यानी फिर से आइएगा, आते रहिएगा, इन्हें हिंदी में कह सकते हैं, लेकिन शब्द आपको यही बोलना है, और आइएगा। ये दो शब्द अगर आप बोलते हैं और उनसे एक रुपए ले लेते हैं, और अगर वो खुद से भी आपको एक रुपए दे देते हैं, तो आपके प्रारब्ध ने आपको चूज किया है। सो मेरा ये आज का वीडियो था कि मैं आपको किन्नरों के बारे में बताऊं, और आप सभी लोग महाभारत तो आपने देखी है और आपने ये भी देखा होगा कि अर्जुन ने भी एक बार किन्नर का रूप धरा था। तो ये जितनी भी चीजें हैं, जितनी चीजें हैं, ये दर्शाती हैं कि किन्नर जो नाम है अपने आप में बहुत ही पूर्ण है। इनकी कभी भी हमको दुआ लेनी चाहिए, बद्दुआ नहीं देनी चाहिए। इन्हें हंस के विदा करिए, इनको कपड़े दीजिए, इनसे प्यार से बातें करिए, बदले में आपसे भी प्यार ये करेंगे। इसी के साथ अपने आज के इस वीडियो के टॉपिक से मैं विदा लेता हूं। नमो नारायण, जय महाकाल, जय बगलामुखी।